प्रदेश की राजधानी रायपुर में अतिथि शिक्षक कल्याण संघ के बैनर तले 40 दिन से अनिश्चितकालीन आंदोलन पर डटे विद्या मितानिन ने नियमितीकरण की आवाज उठाई है। केवल एक सूत्री मांग नियमितीकरण किए जाने को लेकर अतिथि शिक्षक कल्याण संघ लगातार 40 दिन से आंदोलन किए जा रहे हैं। आंदोलन के दौरान विद्या मितानिनों ने राज्य सरकार से नियमितीकरण की गुहार लगाई और आंदोलनकारियों की सुध लेने की बात कही है।
आज अनिश्चितकालीन हड़ताल का चालीसवां दिन है सर। आपको शायद पता होगा कि छत्तीसगढ़ के इतिहास में शिक्षक के द्वारा किया गया यह 40 दिन का हड़ताल जो है एक रिकॉर्ड तो बनाया है, क्योंकि ये किसी भी शिक्षक संगठन द्वारा किया गया 40 दिन का अनिश्चितकालीन हड़ताल है और अभी तक हमारे हमको कोई लिखित आश्वासन नहीं मिला है। माननीय मुख्यमंत्री जी का दो दिन पहले बयान आया था, दो या चार दिन पहले न्यूज़ में, कि हमारी बात हो गई है, लेकिन किससे बात हुई अभी कुछ पता नहीं चला है सर। रही बात, अगर मुख्यमंत्री जी ने बोला है कि इनको आदेशित करना है तो शिक्षा मंत्री क्यों चुप बैठे हैं? आज हम 40 दिन से भूखे हैं सर, आज 10 महीने से हमारा पेमेंट नहीं मिला है, हम कैसे भूखे मर रहे हैं हम जानते हैं। दीपावली का त्यौहार से लेकर पूरे त्यौहार हम यहाँ पे मना चुके हैं। हमारा सिर्फ एक ही मांग है सर माननीय मुख्यमंत्री जी से कि जब आप मौखिक में बोल सकते हैं तो आपको लिखित में देने की क्या मतलब, लिखित में दे देना चाहिए। आप तुरंत मंत्रालय में आदेशित करिए कि इनको फलाना तारीख से हम नियमित कर रहे हैं, आप लोग घर जाइए।
आज हमारे अनिश्चितकालीन हड़ताल का चालीसवां दिन है और हम लोग शिक्षा मंत्री का जो है घेराव करेंगे, क्योंकि हम लोगों की बात ये सुनी नहीं जा रही है। सीएम बार बार बोलते, सीएम सर जो है बार बार बोलते हैं कि करेंगे, लेकिन हमको जो है लिखित में चाहिए। हमारा जो है पेट नहीं भरता आश्वासन से, लिखित में चाहिए, क्योंकि हम लोग यहाँ पे भूखे मर रहे हैं।
असर हम पर कुछ नहीं पड़ेगा। हम जिस प्रकार से मैदान में चाहे पिछले 40 दिन से डटे हुए हैं, हम आगे भी डटे रहेंगे। जिस प्रकार से हमारी मांगों को पूरा नहीं किया जा रहा है, हम आगे और उग्र आंदोलन करेंगे ताकि हमारी मांग को सुनी जाए और हमारे नियमितीकरण हमें दिया जाए।